जी तो नाजरीन, इस सेशन में मैं आपको A to Z H T M L के टैग्स जो है ना वो प्रैक्टिकली एक्सप्लेन करूंगा और समझाऊंगा। अगर आपने HTML सीखनी है ए टू जेड तो आप बिल्कुल सही वीडियो देख रहे हैं, आप बिल्कुल सही सेशन पे हैं। ये वीडियो एंड तक देखें, इंशाल्लाह आपका तमाम कॉन्सेप्ट जो है ना वो कम्प्लीटली क्लियर हो जाएंगे अबाउट HTML। तो हेलो गाइस, मेरा नाम है मोहम्मद, मोहम्मद उस्मान सरवर और आप देख रहे हैं MUS Group Of IT। चलते हैं अपने काम की तरफ। तो मैंने यहाँ पे एक पीडीएफ क्रिएट किया हुआ है, आप देख सकते हैं ये वाला पीडीएफ, इसमें तमाम HTML tags जो है ना वो मौजूद हैं, A to Z HTML tags, उनकी डिस्क्रिप्शन। ये वाला पीडीएफ का मैं आपको लिंक भी दे दूंगा और इसका मैं आपको एड्रेस नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से इसको चेक कर लीजिएगा। उसके बाद हम लोग एक फाइल न्यू क्रिएट कर लेते हैं HTML को सीखने के हवाले से, और बल्कि हम लोग नोटपैड में एक न्यू फाइल, आप कोई भी एडिटर यूज़ कर सकते हैं, कोई भी एडिटर। तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ नोटपैड। देखें HTML के हम लोग one to one, A to Z जो है ना वो एट्रीब्यूट्स और इसके जितने भी टैग्स हैं वो देखेंगे, लेकिन उससे पहले हम लोग छोटा सा इसका ओवरव्यू अगर लेना चाहें तो वो भी हम लोग ले सकते हैं। I think आपको ओवरव्यू की मुझे नहीं लगता कि ज़रूरत होगी अगर आप ये वाला वीडियो देख रहे हैं, क्योंकि आपको पता ही है कि HTML क्यों यूज़ होती है, website, web page, static web page develop करने के लिए, ये एक स्ट्रक्चर डिफाइन करने के लिए यूज़ होती है। तो हम लोग प्रैक्टिकली जो है ना वो काम को स्टार्ट करते हैं। काम को स्टार्ट करने के लिए हमारे पास सबसे पहले है HTML का टैग, और हम लोग साथ साथ कुछ प्रैक्टिकल भी कर लेते हैं। प्रैक्टिकल करने के लिए हम लोग यहाँ पे एक न्यू फाइल क्रिएट कर लेते हैं लाइक this, और इस फाइल को हम लोग नेम दे देते हैं H T M L dot H T M L। यहाँ हम लिख सकते हैं H T M L all in one dot H T M L। मैं इस एड्रेस को कॉपी भी कर लेता हूँ और इसे हम लोग सेव कर देते हैं। ये हमारा एक न्यू फाइल बन चुका है। यहाँ पे थोड़ा सा जूम इन कर लेते हैं भाई, ये लें जी, जूम इन हो गया, फाइल क्रिएट हो गई, एडिटर ओपन हो गया हमारा। इसको हम लोग क्लोज कर देते हैं साइड बार को। ये हमारा एडिटर है। अब इस फाइल को हम लोग क्लिक करके ओपन भी कर लेते हैं HTML की फाइल को। देखिए HTML की फाइल आप अपने विंडो में कहीं भी क्रिएट कर लें, कोई इशू नहीं है। चलते हैं अपने फाइल को ओपन करने के हवाले से। मैंने लोकेशन ओपन की जहाँ पे मेरा, मैंने फ़ाइल सेव की है। ये देखें ये फाइल पड़ी हुई है, मैं इसे डबल क्लिक करके ओपन करता हूँ। यहाँ पे देखें कुछ भी शो नहीं हो रहा। मैं थोड़ा जूम इन कर देता हूँ इसे भी। और अब हम लोग आ जाते हैं अपने एडिटर में। ये लेंगे, ये हमारा फाइल है और ये हमारा एडिटर है। हम लोग यहाँ पे लिखते हैं सबसे पहले एच वन का टैग, हम लिखते हैं हेलो वर्ल्ड।
Control S to save, refresh करते हैं, हेलो वर्ल्ड यहाँ पे आ चुका है। हमने फाइल बना के उसे कॉन्फ़िगर कर लिया, यानी कि ओपन कर लिया हमने अपने ब्राउज़र में। अब हम लोग वन बाय वन तमाम टैग्स को देखेंगे एंड उनको जो है ना वो समझने की कोशिश करेंगे और मैं आपको एग्जाम्पल के साथ जो है ना वो एक्सप्लेन करूंगा। जूम आउट करता हूँ, ये हमारा पीडीएफ पड़ा है। अच्छा, ये कह रहा है कि the H T M L, H T M L element represent the root top level H T M L, यानी कि ये जो टैग है HTML का ये डिफाइन करता है कि ये एक HTML डॉक्यूमेंट है और बाकी के तमाम जो टैग्स होते हैं वो इसके अंदर रूट होते हैं। अब टैग्स के बारे में एक जा, बात जान लीजिए, टैग दो तरह के होते हैं, एक होता है स्टार्टिंग टैग, एक होता है क्लोजिंग टैग। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे लिखता हूँ लेस देन, लेस देन और फिर मैं लिखता हूँ HTML, ये मेरा हो गया स्टार्टिंग टैग और ये मेरा हो गया एंडिंग टैग। अब ये वाले टैग की जो प्रॉपर्टीज हैं, जो वैल्यूज हैं, वो जिस टैक्स पे मैं अप्लाई करना चाहता हूँ वो टैक्स मैं इसके इनसाइड लिख दूंगा, तो वो चीज़ इस पे अप्लाई हो जाएगी। अब आप कहेंगे कि जी HTML tag किस लिए यूज होता है? भाई HTML tag use होता है HTML का डॉक्यूमेंट डिफाइन करने के लिए, HTML के एलिमेंट्स डिफाइन करने के लिए। मतलब कि आपके जितने भी HTML एलिमेंट्स होंगे वो इसके अंदर आएंगे। ये एक HTML का रूल समझ लें या जो भी आपने समझ लें आप समझ लें, फिलहाल इस चीज़ पे गौर आप नहीं दें। मैं आपको बेसिक चीज़ें दूसरी जो है ना वो एक्सप्लेन करूंगा। अभी हम लोग नेक्स्ट टैग पे आ जाते हैं। नेक्स्ट टैग है हमारे पास बेस टैग, अच्छा, और हेड टैग। इन दो टैग को हम लोग समझने की कोशिश करते हैं। दो टैग को समझने के लिए हम लोग एक HTML का कंप्लीट ट्री यहाँ पे ड्रा करते हैं, एक मुकम्मल एक स्ट्रक्चर, एक डॉक्यूमेंट बनाते हैं। डॉक्यूमेंट बनाने के लिए मैं फर्स्टली यहाँ पे लिखता हूँ HTML5 का डॉक्यूमेंट। देखें ये एक HTML का बेसिक ट्री बन चुका है। अब मैं यहाँ पे आपको डिफाइन करता हूँ कि सबसे ऊपर वाला जो टैग है वो डिफाइन कर रहा है कि ये एक HTML डॉक्यूमेंट है। नीचे वाला HTML जो है ना, इसका जो बेसिक, इसका नेटिव जो है, इसके अंदर इसके सारे एलिमेंट्स आएंगे, जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया। ये असल में कुछ जूमिंग का इशू हो गया है, मैं इसे देख लेता हूँ क्या इशू है भाई। हम्म, ठीक है जी, ओके जी। अच्छा, हमने कहा जी उसके बाद हमारा आ गया हेड टैग। अब ये आप कहेंगे ये जो lang is equal to E N आ रहा है, ये क्या चीज़ है भाई? ये कोई रॉकेट साइंस नहीं है, ये जस्ट एक Attribute है जो कि ये डिफाइन कर रहा है कि इस पेज की जो लैंग्वेज है वो इंग्लिश होगी। I think you can understand that कि ई एन जो शॉर्ट फॉर्म है वो इंग्लिश के लिए, यानी कि ये इसकी लैंग्वेज डिफाइन कर रहा है कि ये कौन सी लैंग्वेज में है। ये ई एन कह रहा है तो ये इंग्लिश होगा। अगर फॉर एग्जांपल और भी प्रीफिक्स होते हैं लैंग्वेजेस के, लाइक यू आर मैं कह देता हूँ तो उर्दू, इस तरह से प्रीफिक्सेस होते हैं, मैं कहता हूँ ई एन, तो ये इसकी जो डॉक्यूमेंट की लैंग्वेज होगी वो इंग्लिश होगी। उसके बाद मैंने कहा ये हेड, इस डॉक्यूमेंट का हेड आ गया इसमें, हेड में जो कि मेटा डाटा वगैरह। अभी हमने इन चीज़ों पे को फिलहाल के लिए हम लोग कट आउट कर देते हैं। टाइटल में, अच्छा भाई टाइटल क्या होता है, पेज का टाइटल जो कि आप जब इस पेज को चला रहे होते हैं, as you can see here, यहाँ पे कहाँ पे हमारा पेज, ये देखें जो हमारा यहाँ पे आ रहा होता है टैब के यहाँ पे आ रहा होता है वो हमारा पेज का टाइटल होता है। हम लोग अपने पेज आ गया। अब हम लोग चलते हैं अपने नेक्स्ट टैग की तरफ और यहाँ पे हम लोग बॉडी का टैग जो है ना वो ये डिफाइन करेगा कि ये पेज की बॉडी, हम लोग जो भी हमारे जो इस पेज के अंदर जो दिखने वाले एलिमेंट्स हैं वो हम लोग बॉडी के टैग में डिफाइन करते हैं। तो ये है एक सिंपल सा एक तारफ HTML के बेसिक स्ट्रक्चर के लिए। डॉक्यूमेंट मैंने यहाँ पे लिखा और यहाँ पे आप देखेंगे मैं रिफ्रेश करता हूँ, इस पेज को रिफ्रेश करते हैं। मैंने यहाँ पे सेव नहीं किया, कंट्रोल एस सेव, और अब रिफ्रेश करते हैं, यहाँ पे देखें डॉक्यूमेंट आ चुका है और हेलो वर्ल्ड गायब हो चुका है। हम लोग अब लिखते हैं यहाँ पे हेलो वर्ल्ड एच वन इंटर। अच्छा देखें मैंने एच वन लिख के इंटर किया तो ये ऑटोमेटिकली उसका स्टार्टिंग एंड क्लोजिंग टैग खुद ही ड्रा कर देता है। क्यों भाई? ये इसके शॉर्टकट हैं वी एस कोड के। अगर आप V S code editor use कर रहे हो तो ये उसकी शॉर्ट कीज हैं। मैं यहाँ पे लिख देता हूँ हेलो वर्ल्ड। असल में कुछ लोग लिखते हैं इस तरह से hello, control S save, refresh. अरे भाई क्या कर रहे हो आप? यहाँ पे रिफ्रेश देखें हेलो हेलो आ चुका है। क्यों हेलो हेलो? क्योंकि हमने हेलो वर्ल्ड नहीं हेलो हेलो ही लिख दिया है। वर्ल्ड कर देते हैं इसको, कंट्रोल एस सेव, रिफ्रेश किया, हेलो वर्ल्ड आ गया। अब देखते हैं हमारे पास टैग्स कौन से हैं सीखने के लिए। हमारे पास टैग्स है HTML हमने देख लिया बेसिक उसका structure, base tag and head tag. Base tag and head tag समझने के लिए हम लोग चलते हैं अपने ब्राउजर में। अभी देखिए बेस टैग जो होता है ना वो डिफाइन होता है आपके हेड के अंदर। हम लोग लिखते हैं यहाँ पे बेस इंटर, देखिए वो हमसे पूछा कि आप अपना एड्रेस दें। हम लोग कहते हैं जी हमारा एड्रेस है, क्या है हमारा बेसिक एड्रेस? हम कहते हैं हमारा बेसिक एड्रेस है ये वाला। जो भी आपकी साइट का जो मेन यूआरएल होता है वो आपका बेस एड्रेस होता है, वो आप यहाँ पे डिफाइन करते हैं। कैसे भाई? लाइकवाइज हम लोग इसी, इसी को लोकल होस्ट में हमने ओपन किया है, हम लोग यहाँ से इसको कर लेते हैं सिंपली, ये ख़त्म कर देते हैं, ये वाला यहाँ पे लिख देते हैं लोकल होस्ट। देखिए अगर आपके पास लोकल होस्ट इंस्टॉल नहीं है तो ये नहीं कीजिएगा आप। ओके जी, हम कहते हैं हमारा बेस एड्रेस जो है ना वो लोकल होस्ट है, copy and paste it here. अच्छा इसका बेनिफिट क्या है भाई हमें बेस एड्रेस डिफाइन करने का? देखें इसका बेनिफिट ये है, अब हम लोग बेस को समझने के लिए हम लोग यहाँ पे एक ए का टैग डिफाइन करते हैं। अब आप कहेंगे जी ए का टैग क्या है? अब भाई ए का टैग जो ये डिफाइन करेगा एंकर टैग लगाने के लिए, लाइक मैं यहाँ पे लिखता हूँ क्लिक हेयर, ये एक टेक्स्ट है, आप कुछ भी यहाँ पे लिख सकते हो। और मैं कहता हूँ कि आप जाओ ओपन करो जी कॉन्टैक्ट underscore us dot H T M L, control S to save, refresh. ये देखें ये क्लिक हेयर का साइन यहाँ पे आ चुका है। अब हम लोग देखते हैं कि ये क्लिक हेयर में हमने जो लिंक लगाया है वो किस चीज़ का लिंक है। फॉर एग्जांपल मैं इसे थोड़ा जूम इन कर देता हूँ यहाँ से। अब हम लोग अगर इसको हावर करते हैं, आप देख रहे हैं कि यहाँ पे क्या आ रहा है, लोकल होस्ट नीचे कॉर्नर में। मैं क्लिक करता हूँ बल्कि इस पर न्यू टैब में ओपन किया मैंने, वो कह रहा है कि एड्रेस नॉट फाउंड। एड्रेस कौन सा not found, local host contact us dot H T M L, जबकि हमने तो यहाँ पे दिया था ओनली कॉन्टैक्ट अस। अरे भाई हमने इस डॉक्यूमेंट का जो बेस एड्रेस है ना वो डिक्लेयर कर दिया है। अब ये डिक्लेयर करने के बाद हम लोग आगे जितने मर्जी लिंक्स यहाँ पे इंसर्ट करें वो हम लोग इस बेस के बाद वाला उसका जो पार्ट होगा वो जस्ट इंसर्ट करेंगे, बेस पार्ट वो यहाँ से ले लेगा। आई थिंक आपको बेस के टैग के और एंकर टैग की समझ लगी। एंकर टैग क्या होता है, एंकर टैग जस्ट आपका लिंक लगाने के लिए होता है और एच आर ई एफ उसका Attribute है। अब Attribute क्या है, जो कि एक टैग की फंक्शनैलिटी को एक्सटेंड कर देता है। उसमें इसके एच आर ई एफ टैग में आप ओनली H R E F tag का मतलब ये होता है हाइपर टेक्स्ट रेफरेंस, यानी कि एक लिंक जिस पे क्लिक करने से एक न्यू टैब ओपन होगा and that new tab will be written here. उसका जो एड्रेस है वो यहाँ पे राइट करेंगे आप। तो ए टैग आपका क्लियर है, एच वन क्लियर है, बेस टैग आपका क्लियर है। चलते हैं नेक्स्ट, हम लोग देखते हैं हमारे पास कौन कौन से टैग्स हैं। हेड टैग हम लोग देख चुके हैं। अच्छा लिंक टैग क्या करता है? अरे भाई लिंक टैग जस्ट आपकी स्टाइल शीट को लिंक करवाने के लिए, मिसाल के तौर पर हम लोग यहाँ पे इंटर करते हैं, हम लोग यहाँ पे कहते हैं लिंक इंटर। देखें भाई अब आप यहाँ पे कहते हो जी हमारी स्टाइल शीट है main underscore style sheet dot C S S. इस तरह से अब ये वाली फाइल आपकी इस फोल्डर के अंदर जो पड़ी होगी इसका जो भी स्टाइल होगा वो इस डॉक्यूमेंट के ऊपर अप्लाई हो जाएगा। ठीक है, तो ये लिंक जो है ना एक्सटर्नल डॉक्यूमेंट को लिंक करवाने के लिए आप लिंक का टैग यूज करते हो। उसके बाद मेटा टैग, अरे भाई मेटा टैग आप अपने पेज के कीवर्ड्स और मेटा डिस्क्रिप्शन डिफाइन करने के लिए यूज करते हो। कैसे देखें, हम यहाँ पे लिखेंगे मेटा एंड इंटर और आप लिखेंगे यहाँ पे मेटा कंटेंट, कंटेंट में आप लिख देंगे for example this is teaching class about H T M L. ये फॉर एग्जांपल हमारी एच टी एम डिस्क्रिप्शन है, तो हम लोग यहाँ पे नेम लिख सकते हैं, नेम, नेम क्या है ये डिस्क्रिप्शन। तो ये इसके कुछ एट्रीब्यूट्स हैं, यानी कि ये जो मेटा टैग है ये डिफाइन करता है कि आपके टैग की डिस्क्रिप्शन क्या है। इससे होता क्या है भाई, इससे ये होता है कि जब आपका पेज, आपकी वेबसाइट इंटरनेट पे जाएगी तो जो सर्च इंजन होंगे वो इस डिस्क्रिप्शन को रीड करके समझेंगे कि आपकी पेज की कैटेगरी क्या है, आपका पेज किस बारे में है, किस तरह की ट्रैफिक आपके पेज के ऊपर हेडर करनी है थ्रू गूगल और दूसरे सर्च इंजन।
अच्छा, मेटा का एक शॉर्ट हो गया। जिन चीज़ों को डीपली समझना है वो मैं आपको डीपली एक्सप्लेन करूंगा, जो शॉर्ट हैंड है वो मैं शॉर्ट हैंड एक्सप्लेन। स्टाइल का टैग, अरे भाई स्टाइल का टैग यूज़ होता है हेड के अंदर, आप कहीं पे भी यूज़ वैसे तो कर सकते हैं। आप जस्ट लिखेंगे स्टाइल अगर आप वी एस कोड में हैं, स्टाइल एंड इंटर, अदरवाइज आप सिंपली मैनुअली इसे टाइप कर लें। यहाँ पे आप जितना भी स्टाइल होगा वो लिखेंगे। हम मैं लिखता हूँ यहाँ पे बॉडी, एंड बॉडी के आगे मैं, मैं लिख देता हूँ, बॉडी के आगे मैं लिख देता हूँ बैकग्राउंड कलर, और यहाँ मैं लिख देता हूँ रेड। कंट्रोल एस सेव। अपने पेज में आते हैं और इसे रिफ्रेश करते हैं। Refresh, as you can see है ये रेड हो चुका है। अरे भाई स्टाइल के टैग के अंदर आप अपने एलिमेंट्स की तमाम स्टाइल शीट लिखते हैं, बट यहाँ पे हमारा कंसर्न जो है ना वो स्टाइल से रेलेवेंट नहीं है। हम लोग जस्ट HTML के टैग्स को समझिए। मैं इसे कमेंट कर देता हूँ। परफेक्ट जी। अब आगे से रिफ्रेश करते हैं, मैंने सेव नहीं किया होगा, control S save and refresh page, तो ये हमारा ठीक हो गया। अरे भाई नेक्स्ट टैग हमारा क्या, टाइटल टैग। टाइटल टैग जो हेड के हेड में आप डिफाइन करते हैं टू शो टाइटल हेयर, यहाँ पे, यहाँ पे टाइटल शो करने के लिए ये ऊपर टैब में। अब नेक्स्ट हम लोग देखते हैं हमारे पास कौन सा एलिमेंट है। नेक्स्ट हमारे पास एलिमेंट है जी बॉडी का। बॉडी भी हम लोग देख चुके हैं। अब हमारे पास कुछ ऑब्जेक्ट्स डिफाइन करने के लिए टैग्स आते हैं। लाइक मैं इसे इस तरह से करके और थोड़ा सा जूम इन कर देता हूँ आप लोगों के लिए। हमने जो मेन ये वाले टैग्स ऊपर वाले दे, अब सेक्शनिंग और रूटिंग टैग्स हैं। अब ये क्या टैग्स हैं भाई, बॉडी आ गया, बॉडी हमने समझ चुके हैं हम लोग। अब एड्रेस टैग है, आर्टिकल टैग है, आसाइड टैग है। अब देखते हैं एड्रेस टैग क्या करता है। मैं इसे जूम इन करता हूँ और यहाँ पे हम लोग लिखते हैं जी एड्रेस एंड इंटर। भाई आप अपना एड्रेस यहाँ का देंगे, फॉर एग्जांपल MUS Group Of IT Stiana road F S D P K, यानी कि ये एड्रेस डिफाइन है। कंट्रोल एस सेव एंड अपने पेज में आते हैं वापस, रिफ्रेश करते हैं, देखें यहाँ पे एड्रेस आ चुका है। मैं इसे थोड़ा सा जूम आउट कर देता हूँ। यहाँ पे एड्रेस टैग में हमने जो भी लिखा था वो यहाँ पे प्रिंट आउट हो गया, यहाँ पे आ चुका है। और इसका हम लोग आई थिंक साइज थोड़ा सा छोटा कर लेते हैं यहाँ पे, आई थिंक ये ठीक है। एड्रेस टैग हमारा हो चुका है और इसे थोड़ा सा मज़ीद जो है ना वो बड़ा कर लेते हैं यहाँ तक। एड्रेस टैग के बाद हम लोग देखते हैं यहाँ पे हमारे पास कौन सा टैग है, आर्टिकल टैग। अरे भाई आर्टिकल टैग जो है ना वो यूज़ होता है आपका आर्टिकल डिफाइन कर ले। फॉर एग्जाम्पल मैं लिखता हूँ यहाँ पे आर्टिकल एंड इंटर, स्पेल मैंने मिस्टेक किया, आर्टिकल एंड इंटर। अब यहाँ पे आप लिख देंगे दिस इज आर्टिकल, Tag applied here, control S save and refresh. देखें आर्टिकल आपका जो भी होगा, आर्टिकल लिखने के लिए आप ये टैग यूज करेंगे। अच्छा, ये हर एक स्पेसिफिक सेक्शन के लिए एक स्पेसिफिक टैग अवेलेबल है। उसकी वजह ये है कि कल को जब आपकी साइट ऑनलाइन जाएगी, आप उस साइट को बनाते हैं, बना के ऑनलाइन सबमिट करते हैं, वेबसाइट वेब सर्वर के ऊपर रखते हैं, देन आपकी साइट के ऊपर लोग आएंगे, देखेंगे। कैसे देखेंगे भाई आपकी साइट को? सर्च इंजन के थ्रू देखेंगे। लोग सर्च करेंगे आपकी साइट के बारे में और आपकी साइट जब गूगल में दिखाई देगी वो वहां पे जाएंगे। अब गूगल में कैसे दिखाई देगी, मेन आपका जो पॉइंट है, आपकी साइट गूगल में कैसे दिखाई देगी भाई? अगर आप टेक्नोलॉजी के जो रूल्स हैं, जो कि इंटरनेशनल, अ, जो स्टैंडर्ड है उसका, वो आप फॉलो करेंगे। अंडर इंटरनेशनल स्टैंडर्ड क्या है कि भाई आप हर सेक्शन को डिफाइन करें अच्छे से, ताकि जब गूगल आपके पेज को, आपके पेज के बारे में लोगों को बताएगी तो गूगल को ये समझ लगेगा कि आपका पेज किस बारे में है। क्योंकि गूगल के पास इतने बंदे नहीं बैठे हुए पीछे जो इस पेज को रीड करते हैं। गूगल के पास मशीन्स हैं जो इस पेज को रीड करेंगी, सॉफ्टवेयर हैं, बूट्स हैं, वो जो इस कोड को रीड करेंगे और खुद ब खुद समझ जाएंगे कि इसकी डिस्क्रिप्शन ये है, इसके कीवर्ड्स ये हैं, और अगर कोई विजिटर इस बारे में सर्च करता है तो उसे ये वाला पेज दिखा दे। आई थिंक यहाँ तक क्लियर है। तो सेक्शनिंग इसलिए होती है। नेक्स्ट चलते हैं, नेक्स्ट देखते हैं। आप साइड टैग है तो ये साइड बार डिफाइन करने के लिए, फुटर टैग है फुटर टैग डिफाइन करने के लिए, वही चेन हेडर है हेडर टैग डिफाइन करने के लिए, और ये H one, H two, H three, H four, H five, ये है हेडिंग्स डिफाइन करने के लिए। मैं इसका एक व्यू दे देता हूँ, बाकी चीज़ें सेम ही हैं। हम लोगों ने यहाँ पे एच वन लिखा था हेलो वर्ल्ड, हम इसे कॉपी कर लेते हैं थ्री टाइम्स। मैं थोड़ा सा जूम इन कर देता हूँ। ओके जी, मैं यहाँ पे लिखता हूँ एच वन की जगह पे एच टू कर देते हैं हम लोग, और यहाँ पे एच थ्री कर देते हैं, और यहाँ पे एच फोर कर देते हैं। कंट्रोल एस सेव। अपने पेज में वापस आते हैं एंड रिफ्रेश करते हैं। यहाँ पे हमने रिफ्रेश करते हैं, देखें हेलो वर्ल्ड ये सबसे बड़ा आ गया जो हमने एच वन में लिखा था, छोटा आ गया एच टू में लिखा था, ये छोटा आ गया एच थ्री में लिखा था, और ये एच फोर में लिखा था। हम लोग साथ साथ लिख देते हैं कि हमने कौन सा एलिमेंट किस में डिफाइन किया है। हम लोग यहाँ पे लिखते हैं H one, H two, H three and H four. Control S save, refresh करते हैं पेज को। देखें ये एच वन की हेडिंग आ रही है, H two, H one H two असल में होती है heading, heading number one, heading number two, heading number three, heading number four. Now next tag नेक्स्ट टैग है मेन। अच्छा, ये मेन बॉडी के बाद एक और मजीद सेक्शन डिफाइन करने के लिए है, निव आपकी निव बाय डिफाइन करने के लिए है। और सेक्शन टैग कोई स्पेसिफिक सेक्शन है जो कि अवेलेबल नहीं है HTML में, तो उसे आप सेक्शन के टैग से डिफाइन कर सकते हैं। ओके जी, ब्लॉक कोट्स। ब्लॉक कोट्स के लिए आप ये असल में टेक्स्ट को इस तरह से करके दिखाएगा। ये टेक्स्ट के कुछ एलिमेंट्स हैं टेक्स्ट कंटेंट को डिफाइन करने के लिए, डी डी है, ठीक है। उसके बाद डिव है, डिव को देख लेते हैं, बाकी चीज़ें मैंडेटरी हैं, उनको इतना नहीं है। डिव को समझ लेते हैं, डिव क्या है। डिव असल में एक सेक्शन डिफाइन करने के लिए है। कैसे देखते हैं, फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे लिखता हूँ डिव इंटर एंड यहाँ पे मैं लिख देता हूँ style width 100 pixels and height 200 pixels, और यहाँ पे हम लिख देते हैं बैकग्राउंड, अबे यार बैकग्राउंड अटैचमेंट नहीं, बैकग्राउंड कलर लिखना था हमने, बैकग्राउंड कलर हम लोग कह देते हैं ये का aqua, control S save, refresh, देखें ये यहाँ पे एलिमेंट डिफाइन हो चुका है हंड्रेड बाई टू हंड्रेड का। ये कैसे भाई डिफाइन हो गया? देखें जो डिव का टैग है ना, ये असल में आपको सेक्शन बना के देता है। हमने कहा जी एक डिव का टैग डिक्लेयर करो, उसकी विड्थ रख दो हंड्रेड पिक्सल्स, हाइट रख दो टू हंड्रेड पिक्सल्स और बैकग्राउंड उसका कलर ये कर दो। तो उसने वैसा ही किया, इस हाइट हंड्रेड पिक्सल, टू हंड्रेड पिक्सल और इस तरह से उसने ये चीज़ें डिफाइन कर दी। नेक्स्ट टैग हमारे पास है जी, अब हमारा नेक्स्ट जो टैग है ना वो है एच एच आर का टैग। एच आर के टैग को देख लेते हैं भाई, एच आर का टैग क्या करता है। मैं इस रिजल्ट्स को थोड़ा सा जो है ना वो जूम इन कर देता हूँ और यहाँ पे हम लोग अपने एडिटर में आ जाते हैं और एच आर के टैग को देखते हैं। एच आर के टैग को देखने के लिए देखें भाई, एच आर का टैग क्या करता है कि ये आपके जो पेज है उसके अंदर एक लाइन डिक्लेयर कर देता है। कैसे? मैं यहाँ पे लिखता हूँ एच आर एंड ये एक सिंगल टैग है, ये डबल टैग नहीं है, इसका क्लोजिंग टैग नहीं है, ये एक सिंगल टैग है। कंट्रोल एस सेव। अब जहां पे मैंने जिस एलिमेंट के बाद इसको डिक्लेयर किया होगा उस एलिमेंट के बाद यहाँ पे एक एच आर की एक लाइन, एक हॉरिजॉन्टल लाइन जो है ना वो डिक्लेयर हो जाएगी। चलते हैं अपने पेज में, रिफ्रेश करते हैं। एज you can see here यहाँ पे लाइन एक डिक्लेयर हो चुकी है। हम इसको एट्रीब्यूट्स की मदद से या स्टाइल की मदद से लाइन को बारीक कर सकते हैं, उसकी विड्थ विड्थ जो है वो इंक्रीज कर सकते हैं। देखते हैं कैसे इसका हेज थोड़ा सा जो है ना वो बढ़ा सकते हैं हम लोग। मैं जूम इन कर देता हूँ, ये सिर्फ एच आर के टैग को हम लोग करेंगे थोड़ा सा। हम लोग कहते हैं स्टाइल, ये स्टाइल का Attribute है। किसी भी एलिमेंट को स्टाइल करने के लिए ये स्टाइल का Attribute यूज होगा। हम लोग यहाँ पे लिखते हैं विड्थ, मैं कहता हूँ जी विड्थ इसकी 500 पिक्सल होनी चाहिए इन माई वेब पेज, यानी कि मेरा एक वेब पेज है, उस पेज के अंदर एक एच आर का टैग है, यानी कि एक हॉरिजॉन्टल लाइन मैंने डिक्लेयर की। उस हॉरिजॉन्टल लाइन की मैं कहता हूँ विड्थ जो है ना वो 500 पिक्सल होनी चाहिए। हमने कहा ठीक है। फिर हमने कहा जी उसकी हाइट, हमने कहा जी उसकी हाइट जो है ना वो आप कर दो 10 पिक्सल्स, ठीक है जी। उसके बाद मैंने कहा जी उसका कलर भी आप कर दो, ठीक है, हम लोग कहते हैं जी कलर कहते हैं, कलर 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 कर दें। हम, हमने कहा जी इसका कलर एक्वा कर दें। कंट्रोल एस सेव किया। अभी अपने पेज में आते हैं, रिफ्रेश करते हैं, आप देख सकते हैं ये लाइन हमारी कहाँ से कहाँ तक चलेगी। मैं इसे थोड़ा जूम आउट करता हूँ, ये देखें ये सेंटर में आ गई है। अब हम लोग इसे अलाइन भी कर सकते हैं, लेकिन आई थिंक हमें ज़रूरत नहीं है अलाइन करने की, यहाँ तक ठीक है। आपको एच आर के टैग की समझ लग गई होगी। नेक्स्ट टैग देखते हैं हमारा कौन सा है, जूम आउट। नेक्स्ट टैग है हमारा एल आई। अच्छा भाई, एल आई जो टैग है ये असल में लिस्ट एटम के लिए यूज होता है। ओ गॉड, मैं इसे बैक जाता हूँ। एल आई का जो टैग है ये लिस्ट एटम के लिए यूज़ किया जाता है। अब लिस्ट एटम के लिए किस तरह से यूज़ किया जाता है देखते हैं हम लोग। कहाँ पे थे हम लोग, ये एल आई का टैग है। सबसे पहले हम लोग ओ एल लिखेंगे, यानी कि ऑर्डर्ड लिस्ट या अनऑर्डर्ड लिस्ट। देखते हैं, मैं आपको प्रैक्टिकली दिख-, दिखाता हूँ। यहाँ पे आते हैं एडिटर में और इस डिव के बाद हम लोग यहाँ पे करते हैं, यहाँ पे एक एच आर का टैग भी दे देते हैं ताकि एच आर का टैग को आप जो सिंगल लाइन सिंगल टैग्स होते हैं उनको आप इस तरह से भी लिख सकते हैं। ठीक है वैसे, अच्छा हमने लिखा एच आर और अब इस एच आर के नीचे हम लोग एक अपना दूसरा एलिमेंट ड्रा करते हैं। कौन सा? एल आई को समझने के लिए। एल आई को समझने के लिए मैं लिखता हूँ O L enter, O L starting and closing tag. अब मैं लिखता हूँ एल आई इंटर, एक लिस्ट आ गई। हम कहते हैं यहाँ पे फॉर एग्जाम्पल HTML। अब दूसरी एक आइटम डिक्लेयर करते हैं, यहाँ पे लिखते हैं सी एस एस। एक तीसरी आइटम डिक्लेयर करते हैं, यहाँ पे लिखते हैं पी एच पी। एक चौथी आइटम क्रिएट करते हैं, हम लिखते हैं जावास्क्रिप्ट। कंट्रोल एस सेव, और चलते हैं अपने ब्राउजर में। मैं जूम आउट करता हूँ, रिफ्रेश करता हूँ, आप यहाँ पे देख सकते हैं कि हमारा ये लिस्ट आ चुकी है इस तरह से वन टू थ्री फोर। मैं थोड़ा सा और जूम इन कर देता हूँ, या फिर ऐसे करते हैं ऊपर वाला जो हमने, अ, कंटेंट लिखा है उसे हम लोग कमेंट कर देते हैं ताकि आपको इस टैग की जो है ना अच्छे से आइडेंटिफिकेशन हो सके, अच्छे से इसके रिजल्ट का पता चल सके। कमेंट करने के लिए हम लोग सिलेक्ट करते हैं इसको और इसको सब सारे को कमेंट आउट कर देते हैं। कमेंट आउट कर दिया हमने। अब हम लोग अपने ब्राउजर में चलते हैं, control S to save, browser में रिफ्रेश, ये जी हमारा आ गया ओ एल का टैग। हमने कहा जी ओ एल यानी कि ऑर्डर लिस्ट, ऑर्डर लिस्ट के लिए हम लोग यूज़ करते हैं। मैं जूम इन कर देता हूँ, ये देखें जी ऑर्डर लिस्ट, और यहाँ पे ये रही हमारी ऑर्डर लिस्ट। अब यहाँ पे हम लोग एक यू एल का टैग लिखते हैं। फॉर एग्जांपल मैं लिखता हूँ यू एल इंटर, यानी कि यू स्टार्ट टैग और यू एंड टैग, और अब इसको हम लोग देते हैं एल आई, या हम लोग ऊपर वाली एल आई भी कॉपी करके दे सकते हैं। हमने ये कॉपी एंड यहाँ पे हम लोग कह देते हैं इसको कर दो paste, control S to save. Page में चलते हैं, रिफ्रेश करते हैं, ये देखें जी, ये हमारी एक अनऑर्डर्ड लिस्ट है। ऑर्डर लिस्ट क्या है, यानी कि ये वन बाय वन तमाम आपके आइटम्स को न्यूमेरिक वैल्यूज देता जाएगा, एक नंबरिक रॉ देता जाएगा, यानी कि row number one, row number two, three, four, यानी कि item number one, item number two, और ये एक बुलेट पॉइंट के साथ आपकी लिस्ट को शो करेगा। तो ये होते हैं एल आई और U L tags. Next tag हमारा देख लेते हैं कौन सा है भाई। नेक्स्ट टैग है हमारा पी टैग। अच्छा भाई, पी टैग जो है ना वो पैराग्राफ टैग है, यानी कि असल में इसका नेम है पैराग्राफ टैग। पैराग्राफ, ये देखें, ये पैराग्राफ डिफाइन करने के लिए कैसे हम लोग चलते हैं अपने एडिटर में। ये दो टैग्स का जो वर्क है कहाँ पे, यहाँ तक हम लोग इसको कमेंट आउट कर देते हैं फिर से। और आप टेंशन नहीं लीजिएगा, ये जितना भी कंटेंट हम लोग डेवलप कर रहे हैं ये सारे का सारा कंटेंट जो है ना वो गिटहब पे मौजूद रहेगा, वहाँ से ये फाइल लेके इसको अनकमेंट कर सकते हैं। मैं इसको भी कमेंट आउट कर देता हूँ, इस सेक्शन को कमेंट आउट कर दिया। अब हम लोग नीचे एक और एच आर का टैग लिखने की ज़रूरत तो नहीं है क्योंकि हम लोग कमेंट आउट करते जा रहे हैं ऊपर वाला जो सेक्शन है। हमारा टैग कौन सा था इस बार? आ, हमारा टैग था भाई पी का टैग। पी के टैग के लिए हम लोग सिंपली पी लिखते हैं, इंटर, पी स्टार्टिंग टैग और क्लोजिंग टैग, और this is paragraph. Control S save. अपने रिजल्ट पेज में आते हैं, रिफ्रेश देखें, दिस इज पैराग्राफ। ये जस्ट एक पैराग्राफ आप लिखते हैं, इसको असल में यूज़ किस तरह से करते हैं हम लोग, इसको यूज़ करने के लिए लिखते हैं सबसे पहले आर्टिकल। अगर आपने आर्टिकल अपने पेज में शो करना है तो आर्टिकल का टैग लिखा, उसके अंदर अब आर्टिकल कैसे बनते हैं, आर्टिकल बनते हैं पी के टैग से। पी का टैग लिखा हमने इस तरह से। अब पी के टैग के अंदर यानी कि जितने भी हमारे पैराग्राफ्स होंगे वो आर्टिकल्स के अंदर आ जाएंगे। ठीक है, ये पैराग्राफ वन हो गया। हम इसी तरह से एक और इसे नीचे कॉपी कर लेते हैं इस तरह से, इसे कह देते हैं पैराग्राफ नंबर टू, इसे कह देते हैं paragraph number three. Control S save, refresh, as you can see here ये हमारे पैराग्राफ्स आ चुके हैं। ये ऑटोमेटिकली उसमें लाइन ब्रेक भी कर देता है, हर पैराग्राफ एक लाइन में, और पैराग्राफ के बाद जो उसका स्टैंडर्ड रूल है ना वो उसको फॉलो करता है। इसी तरह से स्ट्रॉन्ग का टैग है, हम लोग लिखते हैं यहाँ पे स्पेस स्ट्रॉन्ग इंटर और this is strong word in paragraph.
Control S save, refresh. As you can see here, strong क्या करता है कि ये हाईली हाईलाइट कर देता है आपके कुछ टेक्स्ट को, स्ट्रांगली जो है ना वो पेज में बताता है कि इन वर्ड्स को लाजमी क्राउल में लेके आए, इंडेक्स करें और रीड करें, ठीक है। इसी तरह से टेक्स्ट में एम्फसाइज, टेक्स्ट को एम्फसाइज करने के लिए कुछ हैं वो हम लोग आगे देखेंगे, इसी सेशन में देखेंगे तमाम के तमाम टैग्स। ओके जी, नेक्स्ट टैग हमारा पी का टैग क्लियर हो गया। अब प्री का टैग को समझते हैं, ये यू का टैग भी हम लोग क्लियर कर चुके हैं ऊपर। प्री के टैग को समझते हैं। प्री के टैग के लिए हम लोग देखते हैं कि अगर हमारे पास कुछ इस तरह से है कंटेंट, फॉर एग्जांपल ये आर्टिकल, इसको हम लोग कमेंट आउट कर देते हैं, प्री के टैग को समझते हैं। प्री का टैग असल में हम लिखते हैं यहाँ पे प्री इंटर, प्री का स्टार्टिंग एंड क्लोजिंग टैग आ गया हमारे पास। अब हम लोग इस, इसके अंदर जितना भी कंटेंट लिखेंगे, for example this is pre tag content here, one line हो गई। अब ये हर लाइन को रीड करेगा और उसे एक लाइन पे ही लिखेगा, कॉपी, या फिर हम इसे कहते हैं इस तरह से, sorry to say that, control Z, इस तरह से हमने कंट्रोल एस सेव, अपने पेज में जाकर रिफ्रेश करते हैं। ये देखें हर एक लाइन आपकी एक लाइन के ऊपर आ रही है। फॉर एग्जांपल ये एक लाइन, ये एक लाइन, ये एक लाइन, ये लाइन बाय लाइन उसको, उसको प्रिंट आउट करता है। ये असल में टेस्टिंग के लिए होता है, डेवलपर के कुछ कंटेंट को टेस्ट करने के लिए। जब हम कुछ टेक्स्ट लिख रहे होते हैं तो हम लोग उसे टेस्ट करने के लिए, फॉर एग्जांपल हम लोग काम कर रहे हैं जे एस के अंदर, यानी कि जावास्क्रिप्ट के अंदर या पी एच पी के अंदर, वहाँ पे हमें ये बहुत मददगार साबित होता है एरेज को डिस्प्ले करवाने के लिए या इस तरह की कुछ और वैल्यूज़ डिस्प्ले करवाने के लिए। और अगर हम लोग यहाँ पे प्री का टैग फॉर एग्जांपल हटा देते हैं इस तरह से, कंट्रोल एस सेव, देखें ये ऑटोमेटिकली एक लाइन में आ गया इस तरह से। तो ये जस्ट मैं इसे कंट्रोल जी करता हूँ और पी का टैग वापस लिख देते हैं और मैं इसे कमेंट आउट कर देता हूँ। नेक्स्ट टैग देखते हैं हमारे पास कौन सा है। ओके जी, नेक्स्ट टैग है हमारे पास ए, जैसा कि एंकर टैग हम लोग ऊपर देख सक-, देख चुके हैं। एब्रीवेशन टैग, एब्रीवेशन टैग के लिए हम लोग यहाँ से कुछ रेफरेंसेस ले, ले लेते हैं। यहाँ पे होगा, और इसे मैं जूम आउट करता हूँ और ये देखें जी, वो आपको बता रहा है कि the abbreviation is marked up as follow. इस तरह से वो कह रहा है कि एब्रीवेशन टैग आप लिख सकते हैं, कॉपी, और इसी इन्हीं एग्जाम्पल को हम लोग फॉलो करते हुए, अच्छा मैं डब्ल्यू थ्री की एग्जाम्पल्स क्यों फॉलो करवा रहा हूँ आपको, इसके पीछे एक लॉजिक है। डब्ल्यू थ्री की मैं एग्जाम्पल इसलिए आपको फॉलो करवा रहा हूँ, यानी कि यहाँ से मैं स्टार्ट इसलिए कर रहा हूँ। देखें भाई, आज मैं ये वीडियो शूट क्रिएट कर रहा हूँ, यानी कि अब है टू थाउजेंड, अ, 2021 और फिर आगे 2022 में इसकी अपडेशन आ जाती हैं, 23 में आ जाती हैं। तो आपको पता होना चाहिए कि आपने जो प्रोग्रामिंग की साइट्स हैं उनसे आपने कोड किस तरह से उठाना है, उसे टेस्ट किस तरह से करना है, उसे यूज़ किस तरह से करना है, आपने किस तरह से इन एग्जाम्पल्स को यूज़ करना है ताकि आपकी अकोमोडेशंस इन साइट के साथ बढ़ सकें। तो डब्ल्यू थ्री साइट्स जो है प्रोग्रामिंग के हवाले से आपको भी पता होगा बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे हर एक चीज़ मौजूद है। तो just to care of you कि आपको समझ लग सके कि हम लोगों ने चीज़ें यहाँ से किस तरह से लेनी है, हमने इन साइट से किस तरह से हेल्प लेनी है। तो आगे के जितने भी टैग्स हैं हम लोग यहाँ से फॉलो अप करेंगे। देखिए वो कह रहा है an abbreviation is a marked up as follow. For example वो कह रहा है कि इस तरह से आप इसे डिक्लेयर करेंगे, दी लिखा हमने, उसके बाद हमने लिखा एब्रीवेशन, इसका टाइटल हमने कहा ये रहेगा और हु, और इस तरह से हम इसे पहले रन करके देखते हैं। हमने एग्जाम्पल यहाँ पे पेस्ट कर दी, कंट्रोल एस सेव, अपनी एग्जाम्पल में आते हैं, रिफ्रेश करते हैं, ये देखें the who W H O was founded in 1948, यानी कि ये जो एक कम्युनिटी है ये फाउंड हुई है 1948 में। किस तरह से? अब देखें वो कह रहा है कि जी जो हु है ना वो स्टैंड फॉर है, यानी कि एब्रीवेशन है वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन का। अब आप इसे हु वो समझ रहे होंगे कि हु वो वाला कौन वाला इंग्लिश वाला, नहीं, ये वो वाला हु नहीं है। अगर वो वाला हु होता तो आपको यहाँ पे एब्रीवेशन का टैग लगाने की जरूरत नहीं थी। ये एब्रीवेशन का टैग आपने लगा दिया तो इसका मतलब ये है कि ये वाला जो हु है वो इसको रिप्रेजेंट करता है। कैसे? अब कैसे पता चलेगा वेब पेज में, कैसे पता चलेगा विजिटर को? पेज में आते हैं, आप हु के ऊपर जैसे ही कर्सर लेके जाएंगे, देखें साथ में टाइटल क्या आ रहा है, देखें कर्सर में लेके गया ऊपर, साथ में टाइटल आ रहा है वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन। तो आई थिंक आपको एब्रीवेशन टैग के बारे में समझ लग गई होगी। नेक्स्ट है बी का टैग। अरे भाई बी का टैग जस्ट टेक्स्ट को बोल्ट करने के लिए है। देखें वाज फाउंडेड इन 1948 आ रहा है, मैं इसे कंट्रोल एक्स करता हूं, यहाँ पे एक बी का टैग देता हूं, इसके अंदर लिख देता हूं कंट्रोल एस टू सेव। यहाँ पे आके से रिफ्रेश करते हैं, देखें ये बोल्ट हो गया है, 1948 जो है वो थोड़ा सा बोल्ट हो गया, क्यों? हमने इसे बी का टैग दे दिया। नेक्स्ट देखते हैं कौन सा, बी डी आई टैग। अरे भाई बी डी आई टैग ये क्या है? Bidirectional isolate element. Example देखें भाई, एग्जाम्पल देख लेते हैं। बी आई डी की एग्जाम्पल कहाँ पे है, ये एग्जाम्पल रही इसकी। हम लोग इसे न्यू टैब में ओपन कर लेते हैं, जूम आउट करते हैं, यहाँ पे देते हैं, देखें इसी को हम लोग कॉपी कर लेते हैं, टेक्स्ट को कॉपी एंड अपने एग्जाम्पल पेज के अंदर आते हैं और इस लाइन को हम लोग कमेंट आउट कर देते हैं और इसके नीचे जो है ना ये पेस्ट कर देते हैं। Control S save and refresh. आप देख सकते हैं कि बाई डायरेक्शनल टैग की मदद से हम लोग इस तरह से अपने कंटेंट को डायरेक्शन दे सकते हैं कि user H R E F sixty points, user G D O E J D O E eighty points और यूजर इसके साथ। अच्छा ये अभी हमारे पास क्यों नहीं आ रहा, क्यों नहीं आ रहा? क्योंकि हमने यहाँ पे लैंग्वेज इंग्लिश डिफाइन की हुई है अपने पेज की और इस तरह से हम लोग यहाँ पे उर्दू लिख रहे हैं, तो इसको भी हम लोग आगे डिस्कस करेंगे मजीद। तो ये जो बी डी आई टैग यहाँ पे आपको एग्जाम्पल देने के लिए था।
अच्छा, ये बी डी आई की वजह से हमारा जो इस वर्ड की डायरेक्शन है वो इससे इसको रिप्रेजेंट कर रही है, इसकी जो डायरेक्शन है वो इसको रिप्रेजेंट कर रही है। तो इस तरह से ये असल में सर्च इंजन अंडरस्टूड कर पाएगा टेक्स्ट को, जो सर्च इंजन हैं, जो मशीन हैं, वो अंडरस्टूड कर पाएंगे इस टेक्स्ट को। इसे हम लोग कमेंट आउट कर देते हैं, control S save. Next tag हमारा देखते हैं कौन सा है। अरे भाई नेक्स्ट टैग वीडियो है, ये भी उसी से रेलेवेंट है, बी आर है। अब बी आर को समझ लेते हैं भाई। बी आर का टैग क्या करता है, बी आर को समझने के लिए हम लोग इस एग्जाम्पल को कॉपी कर लेते हैं, या फॉर एग्जाम्पल हम लोग इसको कॉपी कर लेते हैं। कॉपी, टेक्स्ट को कॉपी किया हमने, यहाँ पे लाके पेस्ट कर दिया, कंट्रोल एस सेव किया। अब देखें ये जैसे ही मैंने सेव किया मेरे वी एस कोड में इसको, इस सारे टेक्स्ट को ऑटोमेटिकली एक लाइन में कर दिया। रिफ्रेश करते हैं पेज पे जाके, रिफ्रेश, देखिए एक लाइन में आ रहा है। अब हम लोग चाहते हैं कि यहाँ पे हमने प्री का टैग नहीं यूज़ करना भाई, हमने यहाँ पे प्री का टैग यूज़ नहीं करना, बट हम लोग ये सारे हेयर सेलेक्ट करते हैं यहाँ से इस तरह से। हम कहते हैं यहाँ पे एक बी आर का टैग एंड पे लगा दो भाई, कंट्रोल एस सेव। देखिए अब भी ये सारा एक लाइन में हो गया, अब भी एक लाइन में हो गया, बट हमारा ये वाला टेक्स्ट, फिर बी आर, फिर टेक्स्ट, फिर बी आर, फिर टेक्स्ट, फिर बी आर। ब्राउजर में चलते हैं, रिफ्रेश करते हैं, देख लें तमाम लाइंस ब्रेक हो चुकी हैं, यानी कि जहां जहां पे बी आर का टैग आएगा वहां वहां से लाइन ब्रेक हो चुकी है। तो ये काम करता है बी आर का टैग। इस तरह नेक्स्ट टैग हम, हम लोग देख लेते हैं, साइट का टैग है। इसके लिए हम लोग एग्जाम्पल देख लेते हैं। साइट, साइट के टैग के लिए मैं जूम आउट करता हूं इसको, ये देखें जी, पी का tag, the Scream by Edvard Munch printed in 1893, copy किया इस एग्जाम्पल को। नीचे और भी एग्जाम्पल्स हैं, हम लोग यहाँ पे इसका डेफिनेशन भी पढ़ सकते हैं, द साइट टैग,
ਮੈਂ ਨਾ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨਾ ਐਕਸਰੇ ਕਰਵਾਉਣ ਜਾ ਰਿਹਾ, ਬੱਚੇ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਵੀ ਹੈਗੇ ਨੇ ਤੇ ਮੈਨੂੰ 15 ਜਾਂ 20 ਮਿੰਟ ਲੱਗਣੇ।
ठीक है, हम्म,
ਤੁਸੀਂ ਆਪਣਾ ਕੰਮ ਜਾਰੀ ਰੱਖੋ।
ठीक है,
ਐਕਸਰੇ ਸਾਹਮਣੇ ਹੈ ਪੰਜਾਬ ਲੈਬ ਵਾਲੇ, ਉਦੋਂ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਸੀ ਠੀਕ ਹੈ।
ठीक है,
ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਦੇਵਾਂ, ਇਨਫੋਰਮ ਕਰ ਦਿਆਂ।
ठीक है, ठीक है,
ਪਾਣੀ ਪੀਣਾ ਨਾ ਇੱਥੇ?
पानी भी है मेरे को बस, ठीक, शुक्रिया।
ਓਕੇ ਕੰਮ।
ओके, द साइट टैग का थोड़ा सा डेफिनेशन देख लेते हैं हम लोग। The cite tag define the title of creative work. For example आपने एक सेक्शन डिफाइन किया, जैसे कि ये एक सेक्शन है, यहाँ पे कुछ आप डिफाइन कर रहे हो, मैं थोड़ा जूम इन कर देता हूँ, और यहाँ पे आप साइट का टैग दे देंगे तो ये साइट का जो टैग होगा उसके अंदर आप इस सेक्शन के लिए एक टाइटल डिफाइन कर सकते हो। किस तरह से देख लेते हैं भाई, मैं इसे कंट्रोल जी करता हूँ और यहाँ पे हम लोग एक साइट का टैग दे देते हैं इस तरह से। मैं इसे कंट्रोल एक्स करता हूँ, यहाँ पे मैं लिखता हूँ साइट इंटर, और ये हम मैंने इसके अंदर कुछ टेक्स्ट दे दिया। अब देखें ये एक लाइन में जा रहा है, कोई इशू नहीं है। आपके टैग्स ब्राउजर को बता देंगे कि इस टेक्स्ट को किस तरह से डिस्प्ले करवाना है, कहाँ पे लाइन ब्रेक देनी है, कौन सा साइट है। तो ये HTML असल में है ही ये चीज़, ये स्ट्रक्चर खुद डिफाइन करेगी। ठीक है, आपने यहाँ पे लाइन ब्रेक करके, खुद से लाइन ब्रेक करके या इसको ब्यूटीफाई करके नहीं करना है। Control S save, refresh, as you can see here ये यहाँ पे साइट का टैग लग चुका है। नेक्स्ट टैग देखते हैं, कोड का टैग। कोड का टैग कोड को डिस्प्ले करवाने के लिए यूज होता है। डाटा का टैग, ये असल में एट्रीब्यूट्स भी होते हैं डाटा के और डाटा को डिफाइन करने के लिए होता है। डी एफ एन असल में ये डेफिनेशन एलिमेंट्स, यानी कि एलिमेंट्स की डेफिनेशन डिफाइन करने के लिए, टेक्स्ट को एम्फासाइज करने के लिए। एल आई का टैग इसको जो है ना वो करने के लिए, अटैलिक करने के लिए, या आइडियोमेटिक टेक्स्ट एलिमेंट्स यानी कि अटैलिक करने के लिए मोस्टली यूज होता है। हम देख लेते हैं किस तरह से। देखिए साइट का टैग भी उसको कर रहा था अटैलिक कर, हम लोग आई का टैग देख लेते हैं क्या है भाई। हम लिखा आई साइट की जगह पे हमने असल में, या हम लोग कंट्रोल डी करते हैं, इस लाइन को मैं कॉपी कर लेता हूँ नीचे और इसको मैं कमेंट कर देता हूँ ताकि आपके पास ये एग्जांपल जानी है, आप ये डाउनलोड कर लीजिएगा, ये एग्जांपल सारी चेक कर लीजिएगा, मैं लिंक दे दूंगा नीचे इसका। अब ये साइट की जगह पे मैं लिख देता हूँ आई एस, ब्राउजर में चलते हैं, रिफ्रेश करते हैं। देखें आई ने भी वही काम किया, साइट ने भी वही काम किया। अब डिफरेंस क्या है दोनों में? अरे भाई डिफरेंस ये है दोनों में कि साइट के टैग ब्राउजर को या मशीन जब आपके पेज को रीड करेगी तो मशीन को ये बताएगा कि ये टाइटल है इस सेक्शन के लिए। आई के टैग के केस में ये बताएगा कि ये सिर्फ एक स्टाइल है और कुछ भी नहीं है, ये सिर्फ एक स्टाइल है और कुछ भी नहीं है इसके अलावा। तो ये चीज़ें कुछ प्रोग्रामिंग में आप आहिस्ता आहिस्ता सीखेंगे। ओके, नेक्स्ट टैग देखते हैं हमारे पास कौन सा है, KBD. KBD is a very important tag, इसलिए इसकी डेफिनेशन भी देखते हैं और चीज़ों को समझते हैं। बल्कि हम लोग यहाँ से केबीडी फाइंड आउट करते हैं और उसको समझते हैं। केबीडी टैग, अरे भाई केबीडी टैग हमारे पास है, कंट्रोल एफ करके केबीडी लिख देते हैं, केबीडी, ये रहा केबीडी टैग। इसको न्यू टैब में ओपन किया हमने। देखें जी, केबीडी टैग असल में यूज़ होता है टू डिफाइन आ शॉर्ट की, यानी कि किसी भी शॉर्ट की को अगर आप अपने टेक्स्ट के अंदर लिखना चाहते हैं कि ये शॉर्ट की रहेगी किसी एक काम के लिए, हम लोग ये सारी एग्जाम्पल यहाँ से कॉपी कर लेते हैं। कॉपी, अपने एग्जाम्पल में आते हैं, पेज में आते हैं और मैं इसे थोड़ा सा जूम इन कर लेता हूँ और इसे मैं कमेंट आउट कर देता हूँ और नीचे आके हम लोग यहाँ पे अपना एग्जाम्पल जो है ना वो पेस्ट कर लेते हैं। पेस्ट किया हमने, कंट्रोल एस सेव किया, रिफ्रेश किया। देखिए press control plus C to copy text, press C M D plus C to copy text on Mac O S. यानी कि जब भी आप अपने टेक्स्ट के अंदर कुछ शॉर्ट कीज लिखेंगे तो आप with the help of K B D tag लिखेंगे, तो ये एक अच्छी प्रैक्टिस रहेगी आपके लिए। नेक्स्ट टैग देख लेते हैं हमारे पास कौन सा है। मार्क टैग, किसी एलिमेंट को मार्कअप करने के लिए, कोटेशन देने के लिए, देख लेते हैं सभी को। हम कहते हैं यहाँ पे आते हैं, हम्म, अरे भाई ये क्यों नहीं हो रहा, जूम आउट किया मैंने, टैग हमारा कौन सा था, मार्क का टैग। मार्क का टैग देख लेते हैं। मार्क का टैग असल में मार्किंग के लिए यूज़ होता है। हम लोग इसे न्यू टैब में ओपन करते हैं और ये देखें जी, अब मैं इसे कॉपी करता हूँ एग्जांपल को, पेज में जाते हैं, जूम इन करते हैं ताकि आपको चीज़ों का पता। इनको मैं कर देता हूँ कमेंट आउट। ये देखिए, ये जो मैं कमेंट कर रहा हूँ ये मैं सेक्शन बाय सेक्शन कमेंट करते जा रहा हूँ। आप इसी तरह सेक्शन बाय सेक्शन ये चीज़ें जो बीच में से निकाल के इसको प्रिंट आउट कर लेंगे। और मैं क्या करता हूँ कि यहाँ पर एक एच आर का टैग भी दिए जाता हूँ ताकि आपके सेक्शंस जो है ना वो सारे सिंपली साइड्स पे रहें, आपको पता चलता है। कंट्रोल एस सेव, और अब मैं यहाँ पे भी एक एच आर का टैग दे देता हूँ इस तरह से, और नीचे मैं अपने एग्जाम्पल कॉपी कर कंट्रोल एस सेव। अब मार्केट टैग को हम लोग समझ रहे हैं, रिफ्रेश करते हैं तो ये देखें मार्क का टैग असल में मार्किंग करने के लिए यूज़ किया जाता है। ठीक है जी, अब ये ऊपर वाले एच आर प्रॉब्लम कर रहे हैं, तो चलें अब हम लोग जो एच आर देंगे वो हम लोग साथ साथ वो भी कमेंट करते जाएंगे। एच आर इस तरह से आप एच आर दे सकते हैं। ये कमेंट हो गया। नेक्स्ट टैग देख लेते हैं हमारे पास कौन सा है, क्यू का टैग है। क्यू का टैग को देख लेते हैं, एग्जाम्पल में आते हैं। यहाँ पे मैं लिख देता हूँ कंट्रोल वी और पी की जगह पे मैं क्यू कर देता हूँ जी, Q, control S save, refresh. देखें ये डबल कोटेशन उसने ऐड कर दी, ये कोटेशन ऐड करने के लिए है। ओके जी, अब हम लोग फिर से यहाँ पे एक एच आर का टैग दे देते हैं, कंट्रोल एस सेव एंड इसको कमेंट आउट किया। यहाँ पे आते हैं आर बी का टैग देख लेते हैं। मैंने इसे जूम आउट किया, आर बी को फाइंड आउट कर लेते हैं, आर बी इंटर, यहाँ पे वो कह रहा है कि आर बी का टैग मौजूद नहीं है, तो हम लोग यहाँ से इसके रेफरेंसेस पढ़ लेते हैं। वो कह रहा है कि आर बी रूबी टैक्स, असल में आपका जो एक प्रोग्रामिंग से रेलेवेंट अगर कोई रूबी का ऑब्जेक्ट है तो वो आप अगर इंसर्ट करना चाहते हो, लेकिन अगर हमारे पास यहाँ पे रूबी का नहीं है तो हम लोग यहाँ पे इसको स्किप कर देते हैं। उसके बाद कुछ जो इंपॉर्टेंट टैग है, स्मॉल का टैग है और स्पैन का टैग है, ये दोनों टैग बहुत इंपॉर्टेंट है, इनको देखते हैं ये क्या है।
कैसे हो? ठीक है, नहीं करते, ठीक हो? बेटा ये पीसी को हाथ नहीं लगाना, इसका करंट है, करंट है, सीधे यहाँ पे। जी तो अभी स्मॉल के टैग को देख लेते हैं। स्मॉल का टैग क्या करता है? स्मॉल के टैग को देखने के लिए हम लोग फिर से अपने कोड में आते हैं और यहाँ पर हम लोग इस टेक्स्ट को कॉपी कर लेते हैं। मैं पैसे पहले जूम आउट कर जूम इन कर लेता हूँ थोड़ा सा। हम लोग यहाँ पे लिखते हैं जी एक पी का टैग सबसे पहले, इंटर, और यहाँ पे लिखता हूँ this is paragraph text here, और इस टेक्स्ट को जो है ना हम लोग यहाँ से कट करते हैं और यहाँ पे मैं स्मॉल का टैग लिख देता हूँ और टेक्स्ट इसके अंदर लिख देता हूँ। Control S save and refresh here. As you can here see here, यहाँ पे टेक्स्ट जो है ना वो थोड़ा सा स्मॉल हो चुका है दूसरे टैग से। अब ये कहाँ पे यूज़ होता है? ये भाई यहाँ पे यूज़ होता है। हमने लिखना है यहाँ पे फॉर एग्जांपल इस तरह से मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ। द वाटर हैज़ शॉर्टन, मैं लिखता हूँ एच। अब देखें मैं यहाँ पे यूज़ करूँगा स्ट्रॉन्ग का टैग एच, और बल्कि मैं एच को कैपिटलाइज करता हूँ कैपिटल, और यहाँ पे मैं लिखता हूँ स्मॉल का टैग और टू, और फिर से मैं लिखता हूँ स्ट्रॉन्ग का tag H two O strong O, control S to, मैंने ज़ीरो लिख दिया होगा यार, control S to save, refresh करते हैं, देखें एच टू ओ आ चुका है। तो इस तरह से हम लोग अपने टेक्स्ट को जो है ना वो करने के लिए, ब्यूटीफाई करने के लिए, और साथ ही साथ ये मशीन को भी बताएगा कि ये इस चीज़ के लिए है, ये वाला टेक्स्ट जो है। तो आई थिंक यहाँ पे हमारा स्मॉल का भी कंप्लीट हो गया। नेक्स्ट चलते हैं, कौन सा टैग है हमारे पास? स्पैन का टैग। अरे भाई स्पैन का टैग आपके बजट्स वगैरह जो है ना वो डिफाइन करने के लिए यूज़ होता है। हम लोग इसी तरह से हम लोग कह देते हैं span enter, this is span text. अगर आप इस टेक्स्ट को चाहते हैं थोड़ा सा मज़ीद ब्यूटीफाई करना, देखिए स्पैन टेक्स्ट आ गया। अब आप इस स्पैन को स्टाइल कर सकते हैं। मैं कहता हूँ जी स्टाइल, बैकग्राउंड कलर इक्वा, हम लोग कहते हैं जी टेक्स्ट का कलर ग्रे, और control S save, refresh, as you can see here. इस तरह से हम लोग अपने टेक्स्ट को ब्यूटीफाई कर सकते हैं with the help of span. और ये चीज़ें दूसरे टैग्स के साथ भी हम लोग कर सकते हैं, ऐसा नहीं है, लेकिन स्पैन एक स्पेशल एक स्पैन डिफाइन करने के लिए एक आप स्पैन डिफाइन कर देते हो अपने पेज के अंदर। नेक्स्ट चलते हैं, नेक्स्ट कौन से टैग्स हैं? स्ट्रॉन्ग का टैग हम लोग देख चुके हैं, सब का टैग, अच्छा सब और सुपर, ये देखिए ये दोनों टैग्स भी, ये ऊपर वाली एग्जांपल जो हमने अभी स्ट्रॉन्ग और ये देखी थी, इसकी मदद से हम लोग समझते हैं। इसको कॉपी करते हैं, इसको कमेंट आउट करते हैं, इस एग्जाम्पल को नीचे आ जाते हैं, यहाँ पे पेस्ट करते हैं और इसको अनकमेंट करते हैं और सब और सुपर को समझते हैं। देखिए मैंने ये, ये स्ट्रॉन्ग टैग है, इसको मैंने कर दिया सुपर टैग, और ये जो स्मॉल का है इसे मैंने कर दिया सब का टैग, और इस स्ट्रॉन्ग को भी मैं कर देता हूँ super tag. Control S save, example को रिफ्रेश करते हैं, as you can see here, ये इस तरह से हमारा जो सुपर टैग है, देखिए अब ये बहुत ज़्यादा ऊपर चला गया और ये बहुत ज़्यादा नीचे चला गया। क्यों भाई? क्योंकि हमने इसको सुपर कर दिया, यानी कि इसको ऊपर कर दिया, इसको नीचे कर दिया। हम लोग यहाँ से ये सुपर का टैग हटा के सिर्फ एच कर देते हैं, एच, यहाँ से हम लोग सब हटा के सिर्फ ओ, ओ कर देते हैं, टैग हटा देते हैं, कंट्रोल एस सेव। अब देखिएगा, ठीक है जी। तो इस तरह से आप अपने केमिस्ट्री के जो शॉर्ट फार्मूलाज होते हैं वो इस तरह से आप जो है ना वो करवा सकते हैं, प्रिंट आउट करवा सकते हैं अपने पेज में। नेक्स्ट टैग कौन से है हमारे पास? टाइम का टैग है। अगर आप टाइम डिफाइन करना चाह रहे हो तो आप टाइम इस तरह से, यानी कि इसके अंदर टाइम डिफाइन कर सकते हैं। मैं आपको करके दिखा देता हूँ भाई। टाइम, ओ गॉड, इस तरह से आप टाइम का टैग जो है ना वो डिफाइन करेंगे। आप लिखेंगे इस तरह से ज़ीरो ज़ीरो ए एम, और ए एम में आप स्पेस दे दें, कंट्रोल एस सेव। तो आपके पेज का ये, अगर आप अपने पेज में टाइम डिफाइन करना चाह रहे हो तो ठीक है जी। नेक्स्ट टैग देखते हैं हमारे पास कौन सा है। यू का टैग हम लोग देख देख चुके हैं ऊपर, अनऑर्डर लिस्ट और ऑर्डर लिस्ट के लिए ये यूज़ होता है। उसके बाद हमारे पास वेर है, वेरिएबल्स वगैरह के लिए। उसके बाद डब्ल्यू बी आर है। अच्छा देखें, मैं ये कुछ टैग्स जो छोड़ रहा हूँ, ये टैग्स कुछ ऑब्जेक्ट्स को रिप्रेजेंट करते हैं, कुछ प्रोग्रामिंग लैंग्वेज, यानी कि इन टैग्स को अंडरस्टूड करने के लिए हमें प्रोग्रामिंग में जाना पड़ेगा। तो मैं इस वजह से ये टैग्स छोड़ रहा हूँ, स्किप कर रहा हूँ। तो इसके लिए मैं एक अलग सीरीज़ बनाऊँगा, उसमें आप ये चीज़ें सीख सकते हैं। अभी यह डब्ल्यू बी आर का टैग है, तो इसको भी देख लेते हैं। डब्ल्यू बी आर टैग किस लिए यूज़ होता है। हम लोग यहाँ पे जाके इसे माइनस करते हैं, कंट्रोल एफ करते हैं, W B R search out करते हैं। इसे एग्जाम्पल को हम लोग न्यू टैब में ओपन कर, अरे भाई ये कहाँ पे आ गया।
ओके जी, ये हमारी एग्जांपल है, हम लोग इसी एग्जांपल को कॉपी कर लेते हैं। कॉपी एग्जांपल्स में आ जाते हैं। मैं इसे जूम इन करता हूँ और इसे कमेंट आउट कर देते हैं, और यहाँ पे आके हम लोग, बल्कि इसे कमेंट आउट करने से पहले हम लोग इसके नीचे एक एच आर का टैग भी दे देते हैं, एच आर, एंड यहाँ पे हम लोग अपना डब्ल्यू बी आर का टैग को अंडरस्टूड कर लेते हैं। Control S save and refresh. As you can see here, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि डब्ल्यू बी आर टैग की मदद से हमने ये चीज़ें प्रिंट करवाई। कैसे? फाइव हमने कहा जी to learn Ajax you must be familiar with XML, okay. और एच टी टी पी को हमने डब्ल्यू बी आर के ये वेब कंटेंट बेस्ड टेक्स्ट हम लोग यहाँ पे प्रिंट आउट करवा रहे हैं। कैसे? हम लोग इसका डेफिनेशन थोड़ा सा रीड कर लेते हैं। वो कह रहा है a text with word break opportunity. I mean to say that, देखें मैं आपको एक्सप्लेन करने की कोशिश करता हूँ। ये जो वर्ड यहाँ पे आ रहा है, इतना लॉन्गर वर्ड आ रहा है, इस वर्ड को मशीन किस तरह से अंडरस्टूड करेगी कि ये कहाँ कहाँ पे ब्रेक हो रहा है। तो ये यहाँ से लेके यहाँ तक एक वर्ड है, फिर यहाँ से लेके यहाँ तक एक वर्ड है, और ये केस है, इसे स्टडली केस कहते हैं। इस, इसका ताल्लुक प्रोग्रामिंग से है, स्टडली केस वगैरह, यानी कि आप स्टडी भी कर सकते हैं केसेस, टेक्स्ट के कितने केसेस होते हैं, टाइटल केस टेक्स्ट कैसा होता है, उसके बाद कैपिटलाइज, कैपिटलाइज होता है टेक्स्ट, उसके बाद स्मॉल होता है। तो ये केसेस होते हैं टेक्स्ट के। तो इस तरह से आप इसको यानी कि जो है ना वो वर्ड ब्रेक, यानी कि ये देखें ये यहाँ पे आया, फिर यहाँ पे आया, फिर यहाँ पे आया। तो आई थिंक आप इसको समझ गए होंगे। बाकी मज़ीद इन चीज़ों को एडवांस लेवल पे समझने के लिए हम लोग आगे प्रोजेक्ट कर रहे हैं। हमारे प्रोजेक्ट हैं कैलकुलेटर से रेलेवेंट, हमारे प्रोजेक्ट हैं मुख्तलिफ ऐप से रेलेवेंट, हम लोग पूरी पूरी ऐप्स एक पेज के अंदर डिफाइन करवा रहे हैं, तो वो आप देख सकते हैं। उसके बाद जी नेक्स्ट हम लोग टैग देखते हैं हमारे पास कौन से हैं। एरिया टैग, एरिया डिफाइन करने के लिए, ऑडियो के लिए, आई एम जी के लिए। अच्छा भाई, हम लोग क्या करते हैं कि आई एम जी टैग को समझ लेते हैं। आई एम जी टैग की तरह ही ये दूसरे टैग्स को ऑब्जेक्ट एरिया डिफाइन करने के लिए, ऑडियो इंसर्ट करने के लिए, मैप इंसर्ट करने के लिए अपने पेज में हम लोग इमेज इंसर्ट करते हैं कोई, देखते हैं कैसे। इसको हम लोग कमेंट आउट कर देते हैं और यहाँ पे जाके हम लोग लिखते हैं आई एम जी इंटर, और यहाँ पे हम लोग कह देते हैं I M G dot J P G. अब यहाँ पे कोई हमारा इमेज तो है नहीं तो वो शो नहीं होगा। देखें कोई इमेज नहीं आ रहा। हम लोग यहाँ पे अल्ट का टैग दे देते हैं, सॉरी अल्ट टैक्स दे देते हैं। अल्ट टैक्स क्या करेगा कि this is text if image इमेज नॉट फाउंड, यानी कि अगर पेज में इमेज नहीं मिल रही पेज को या डिलीट होगी किसी वजह से, तो फिर ये वाला टेक्स्ट शो हो जाएगा इमेज की जगह पे। कंट्रोल एस सेव, ये देखें साथ में इमेज भी आ रहा है, ब्रोकन इमेज की इमेज नहीं मिला, और ये इमेज किस बारे में था, इस बारे में था, कैप्शन दे दिया आपने, उसके अल्टरनेटिव दे दिया। उसके बाद नेक्स्ट एग्जांपल पे चलते हैं। नेक्स्ट हमारे पास टैग है मैप का, ये ऑब्जेक्ट है, ये हम लोग ट्रैक वीडियो, वीडियो इंसर्ट करने के लिए आप वीडियो का टैग देते हैं। तो ये कुछ ऑब्जेक्ट हैं जो हम लोग आगे थोड़ा सा एडवांस में समझेंगे चीज़ों को। एम्बेड करने के लिए आप एम्बेड जो वीडियो यूट्यूब की वीडियोस वगैरह एम्बेड आप करते हो। आई फ्रेम टैग किस लिए यूज़ होता है भाई? अच्छा आई फ्रेम को समझ लेते हैं हम लोग। आई फ्रेम यहाँ पे कर लेते हैं, हमारे पास अपॉर्चुनिटी है। हम लोग लिखते हैं आई फ्रेम और अब सोर्स देते हैं हम लोग। हम लोग कहते हैं सोर्स है हमारा एच टी टी पी लोकल, मैं अपनी एक लोकल वेबसाइट का एड्रेस दे रहा हूँ, S control S save, and यहाँ पे आके इसको रिफ्रेश करते हैं। As you can see here हमारी साइट जो है ना वो यहाँ पे आ चुकी है, ठीक है। जिस भी वेबसाइट का आप एड्रेस देंगे वो यहाँ पे आ जाएगी। फॉर एग्जांपल हम लोग यहाँ पे दे देते हैं H, H T T P, H T T P S slash W W W dot Google dot com, control S save, refresh करते हैं तो हमारे पास गूगल का ये आ गया, लेकिन वो रिफ्यूज़ टू कनेक्ट, यानी कि गूगल को वगैरह कनेक्ट नहीं कर पा रहा हूँ मैं, तो कुछ इंटरनेट का इशू आ रहा होगा शायद हमारी स्क्रीन पे, तो इस वजह से। तो आई थिंक आपको आई फ्रेम टैग के बारे में आप किसी भी वेब पेज को एम्बेड कर सकते हैं अपने पेज के अंदर। नेक्स्ट देखते हैं हमारे पास कौन सा टैग है। ये पैरम tag, picture, picture insert करवाने के लिए, पोर्टल वगैरह, सोर्सेज वगैरह, ये सारे प्रोग्रामिंग से रेलेवेंट है। इसे मैं जूम आउट करता हूँ। S V G, math, canvas, no scripting, script tag. अच्छा स्क्रिप्ट टैग बहुत इंपॉर्टेंट है। स्क्रिप्ट टैग क्या करता है? अच्छा मैं आपको स्क्रिप्ट टैग का थोड़ा सा जो है ना वो दे देता हूँ। स्क्रिप्ट टैग क्या करता है अभी? स्क्रिप्ट टैग क्या करता है कि आप अपने पेज के अंदर स्क्रिप्ट दे सकते हो। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे लिखता हूँ स्क्रिप्ट इस तरह से, और यहाँ पे मैं लिख देता हूँ console dot log this is text by by JavaScript with the help of script tag, control S save. अब देखें ये क्या करेगा स्क्रिप्ट टैग, ये वाला जो ये असल में आप अपनी जितनी भी जीएस लिखनी है आप इस स्क्रिप्ट टैग के अंदर यहाँ पे जावास्क्रिप्ट का कोड लिख सकते हैं, या कोई भी दूसरी लैंग्वेज आप एम्बेड करना चाह रहे हैं अपने पेज में वो कर सकते हैं। कंट्रोल एस सेव, और अब इसको रिफ्रेश करते हैं। रिफ्रेश करने से पहले हम लोग इसका कंसोल लॉग ओपन कर लेते हैं, यानी कि इसका कंसोल लॉग ओपन कर लेते हैं। मैं इसे थोड़ा सा जूम आउट करता हूँ। देखिए ये हमारा कंसोल लॉग आ चुका है यहाँ पे, और मैं थोड़ा सा ब्राउज़र की जो है ना वो बढ़ा देता हूँ।
अब मैं पेज को रिफ्रेश करता हूँ। जैसे ही मैंने रिफ्रेश किया, आप यहाँ पे देख सकते हैं नीचे कंसोल के अंदर हमारा वो टेक्स्ट, वो जो हमने जावास्क्रिप्ट की मदद से प्रिंट कराया, वो कंसोल में प्रिंट हो चुका है। तो ये कुछ चीज़ें होती हैं जो स्क्रिप्ट के टैग से की मदद से आप कर सकते हैं। इसी तरह से इसे आप कमेंट आउट करते हैं, इसे भी control S save. Next tag देखते हैं हमारे पास कौन सा है, डेल का टैग है। अभी भाई डेल का टैग टेक्स्ट को डिलीट करने के लिए मैं दिखा देता हूँ आपको। हम लिखते हैं सबसे पहले एक paragraph, this is paragraph text and this word is, यहाँ मैं लिखता हूँ D E L enter deleted words, control S save and example में अगर रिफ्रेश करते हैं, देखें ये है डिलीट, यानी कि ये वर्ड्स डिलीट हो चुके हैं। अब डेल के अंदर, अंदर जो भी लिखेंगे वो deleted word as a as a restricted word show होंगे। नेक्स्ट देखते हैं हमारे पास कौन सा टैग है, आई एन एस का टैग है, इंसर्शंस, इसे भी देख लेते हैं। यहाँ पे जूम आउट करते हैं, कंट्रोल एफ करते हैं, आई एन एस, और यहाँ पे हमारा आई एन एस का टैग, ये रहा आई एन एस का टैग, न्यू टैब में ओपन करते हैं। इसका एग्जाम्पल यहाँ से ले लेते हैं, कॉपी एग्जाम्पल में और जूम इन, यहाँ पे एग्जाम्पल पेस्ट करते हैं, control S save. My favourite colour is blue, जो कि रिस्ट्रिक्टेड है, और रिस्ट्रिक्टेड की जगह पे ये आ गया। कैसे, रिफ्रेश करके देख लेते हैं। देखें भाई, यानी कि मैं इसको अब डिसलाइक करने लगा हूँ और इसे लाइक करने लगा हूँ, जो कि डिलीटेड वर्ड को की, की जगह पे यूज़ होगा। ठीक है, नेक्स्ट चलते हैं, कैप्शन है। किसी भी चीज़ के लिए कैप्शन, आप सेक्शन के लिए कैप्शन ऐड कर सकते हैं, कॉल्स डिफाइन कर सकते हैं, कॉल ग्रुप बना सकते हैं, टेबल का टैग, टेबल भी बहुत ज़रूरी है, इसे देख लेते हैं। टेबल के लिए हम लोग टी आर्स वगैरह भी डिफाइन करेंगे और एक शॉर्ट सा टेबल आपको बना के दिखाते हैं। यहाँ पे शॉर्ट सा टेबल मैं यहाँ पे लिखता हूँ टेबल, इसके अंदर मैं एक लिखता हूँ टी आर, यहाँ पे लिखता हूँ टी डी, यहाँ पे लिखता हूँ आई डी, लाइन ब्रेक, यहाँ पे लिखता हूँ टेक्स्ट, और फिर से एक टी आर बना लेते हैं, इसी टी आर को कॉपी कर लेते हैं, यहाँ पे लिखते हैं हैश नंबर वन, टेक्स्ट क्या है, this is H T M L all in one class. अब इसी तरह से एक और कर लेते हैं रॉ, टू टेक्स्ट क्या है, this is beginner level HTML class, control S save, refresh. As you can see here यहाँ पे एक टेबल इस तरह से बन चुका है। अब इस टेबल को थोड़ा सा ब्यूटीफाई कर देते हैं। हम लोग यहाँ पे स्टाइल का टैग देते हैं, style border two pixels, control S save, refresh किया। अरे भाई बॉर्डर नहीं आ रहा, यहाँ पे बॉर्डर नहीं आ रहा, तो हम लोग क्या करते हैं, टेबल लेआउट हम लोग कहते हैं inherit, control S save, refresh. तो यहाँ पे हम लोग border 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 T R को देते हैं border, style border five pixels, control S save. इसको भी बॉर्डर साइन नहीं हो रहा, इसको बॉर्डर देके देखते हैं, style border, control S save, refresh. अच्छा, ये स्टाइल इस पर अप्लाई नहीं हो रहा इनलाइन, खैर वो हम लोग स्टाइल की क्लास में देख लेंगे। बट टेबल डिफाइन करने के लिए आप इस तरह से टेबल और टी आर वगैरह, टी आर क्या है, टेबल रॉ है, टी डी क्या है, टेबल डाटा है। जैसे हमारा ये एक टी डी के अंदर आ गया, ये एक टी डी के अंदर आ गया, ये एक टी डी के अंदर आ गया, ये कंप्लीट एक रॉ के अंदर आ गया, एक टेबल रॉ है कंप्लीट, ठीक है जी। ये क्या है, ये टेबल हेडिंग है, ये वाली, परफेक्ट हो गया। नेक्स्ट हमारा देख लेते हैं कौन सा है, टी बॉडी, और ये आप इसी के अंदर ही डिफाइन करते हैं टी डी वगैरह। ये टी फुट टेबल का फुटर डिफाइन करने के लिए, टी एच टेबल की हेडिंग डिफाइन करने के लिए, यानी कि आप यहाँ पे लिख सकते हैं टी आर की यहाँ पे टी एच, यानी कि ये हेडिंग है टेबल की, यहाँ पे भी T H, control S to save, refresh करते हैं, एज you can see here ये अब कंप्लीटली बता रहा है आपको। इसी तरह से हम लोग नीचे एक टी बॉडी, और इस टी बॉडी के अंदर हम लोग ये वाला टेक्स्ट ले जाते हैं उठा के, control S save and refresh, as you can see here ये टी बॉडी आ गई हमारी। तो इस तरह से चीज़ें जो है ना वो हम लोग टेबल की मदद से, टेबल इस तरह से हम लोग डिफाइन करते हैं अपने पेज के अंदर। अब हम लोग यहाँ पे जितनी भी टीडी देते जाएंगे वो यहाँ पे आती जाएंगी, जितनी रॉ देते जाएंगे वो नीचे को आती जाएंगी जी। तो नेक्स्ट हमारा है बटन टैग। तो button tag is very important. तो बटन टैग में क्या रहता है, मैं थोड़ा सा जूम इन कर देता हूँ इसको इस तरह से, और इस एग्जाम्पल को हम लोग फिर से कमेंट आउट कर देते हैं। हम्म, कमेंट आउट कर दिया। अब हम लोग यहाँ पे एक बटन का टैग जो है ना वो लगाते हैं। हम लोग लिखते हैं बटन, और यहाँ पे बटन का नेम आएगा। बटन का नेम क्या है भाई? क्लिक मी फॉर एग्जांपल हम लोग लिख रख देते हैं एस, एंड अपनी पेज में जाते हैं, रिफ्रेश करते हैं, क्लिक मी, देखें ये एक बटन क्रिएट हो चुका है। आप जितने चाहें बटन क्रिएट कर सकते हैं इस तरह से। मैं यहाँ पे लिख देता हूँ पेज लोड बटन एक बन गया। ये नीचे वाले दो रिमूव कर देते हैं। आई थिंक दो एग्जांपल्स काफ़ी हैं। कंट्रोल एस सेव, रिफ्रेश, दो बटन बन चुके हैं। तो इस तरह से हम लोग अपने पेज के अंदर बटन क्रिएट कर सकते हैं। इसी तरह से नेक्स्ट टैग कौन सा है हमारे पास? नेक्स्ट है डाटा लिस्ट। हम लोग डाटा लिस्ट डिफाइन करने के लिए फील्ड सेट, कुछ फील्ड्स डिफाइन करने के लिए हमारी एक और भी प्ले लिस्ट है जिसमें आप मजीद चीज़ें जो है ना वो जान सकते हैं। फॉर्म डिफाइन करने के लिए ये एक इंपॉर्टेंट टैग है जो कि आपको जानना चाहिए, और इनपुट टैग और लेबल टैग, ये तीनों हम लोग अब देखते हैं क्या है ये। इनको हम लोग कमेंट आउट कर देते हैं, या फॉर एग्जांपल इस तरह से एच आर का एक टैग देते हैं, एच आर, और इस एग्जांपल को कमेंट आउट किया। आफ्टर that हम यहाँ पे एक फॉर्म क्रिएट करते हैं, जैसे कि आप साइन अप फॉर्म होता है, साइन इन फॉर्म होते हैं, इस तरह से, यानी कि ये फॉर्म डिफाइन करने के लिए हमने एक फॉर्म बनाया। इस फॉर्म के अंदर अब हम लोग क्या कहते हैं जी, हम कहते हैं इनपुट बना दो जी। टाइप इसका टेक्स्ट रहेगा, यानी कि टेक्स्ट इसमें इनपुट होगा, और लेबल हम लोग यहाँ पे दे देते हैं फर्स्ट नेम, फॉर एग्जांपल लेबल के अंदर हम दे देते हैं first name, control S save, या हम लोग कुछ और एग्जांपल पेस्ट कर लेते हैं यहाँ पे इस तरह से। यहाँ पे हम लोग कह देते हैं जी सेकंड नेम, यहाँ पे हम लोग कह देते हैं डेट ऑफ बर्थ, या डी ओ बी कर देते हैं, सिंपल डेट ऑफ बर्थ के लिए यूज होता है। और अब ये तो दोनों टेक्स्ट हैं, यहाँ पे डेट आएगी इस इनपुट के अंदर, इसका टाइप हम लोग डेट कर देते हैं। कंट्रोल एस सेव, और अपने पेज में जाके इसको रिफ्रेश करके देखते हैं। कंट्रोल एस देखें हमारे पास जो है ना वो आ चुका है रिजल्ट। अब देखें ये एक ही लाइन में है, फर्स्ट नेम आ गया, सेकंड नेम आ गया और डी ओ बी में डेट आ गया। इनपुट टाइप हमने डेट किया था, तो आई थिंक आपको यहाँ पे आप डेट सेलेक्ट कर सकते हैं। अभी इनपुट की कुछ टाइप्स होती हैं, क्या टाइप्स होती हैं हम लोग देखते हैं। मैं जूम इन करता हूँ और हम लोग क्या करते हैं कि यहाँ पे और यहाँ पे और यहाँ पे एक बी आर दे देते हैं सिंपली, ताकि यहाँ से लाइन ब्रेक हो जाए। लाइन ब्रेक हो गई। अब हम लोग इसको कॉपी कर लेते हैं। हमने ऊपर टेक्स्ट देखा था इनपुट टाइप, अब यहाँ पे हम लोग इनपुट टाइप कलर कर देते हैं, कलर सेलेक्ट करने के लिए इस तरह से। फिर हम लोग यहाँ पे कर देते हैं टाइम, इस तरह से हम लोग इनपुट टाइप कर देते हैं। यहाँ पे फिर से टाइम हो गया। अब यहाँ पे इनपुट टाइप कर देते हैं नंबर। इसी तरह से फिर एक इनपुट लेते हैं और उसको टाइप कर देते हैं हम लोग टेल, यानी कि टेलीफोन। इस तरह से हम लोग एक और इनपुट लेते हैं, इसको टाइप कर देते हैं email. Control S save. I think इतनी काफ़ी है। रिफ्रेश करते हैं, देखें जी First name, second name, date of birth, DOB. अच्छा, इनके लेबल्स भी चेंज करते हैं अपन। यहाँ पे हमने कलर किया था तो इसे कलर लेबल दे देते हैं। हम कहते हैं जी सिलेक्ट सिलेक्ट कलर, नीचे हम लोग कह देते हैं इंसर्ट टाइम, उसके नीचे हम कह देते हैं इंसर्ट नंबरिक वैल्यू, इस तरह इसके नीचे कर देते हैं हम लोग इंसर्ट टेलीफोन नंबर, इसे नीचे कर देते हैं हम लोग email. Email. Control S save, refresh, as you can see here यहाँ पे टाइम आ रहा है, आप यहाँ पे टाइम देंगे फॉर एग्जांपल इस तरह से, और यहाँ पे आप कोई भी न्यूमेरिक वैल्यू आपकी यहाँ पे देखिए ये दो एरो भी आ चुके हैं इस तरह से, ठीक है। यहाँ पे अब आप टेलीफोन देंगे, ठीक है, ये टेलीफोन के लिए है बाय डिफ़ॉल्ट, और यहाँ पे आप ईमेल देंगे, देखें यहाँ पे इस तरह से आप ईमेल देंगे। तो हर चीज़ के लिए एक अलग से टैग अवेलेबल है, आप उस चीज़ को डिफाइन कर सकते हैं इनटू कोड। ओके जी, अब चलते हैं वापस अपने कोड में और नेक्स्ट टैग देखते हैं हमारे पास कौन से हैं। इसे मैं कमेंट आउट कर देता हूँ, बल्कि यहाँ पे एक एचआर का टैग भी लिख देते हैं हम लोग, ताकि आपको कोई भी कंक्लूजन्स ना हो, इस तरह से करके। नेक्स्ट देखते हैं हमारे पास कौन से टैग हैं। न्यू लाइन में आते हैं। ओके, लेबल टैग हमने देख लिया, लेजेंड टैग, मैटर टैग। अच्छा, इन चीज़ों को ये थोड़ा सा एडवांस है। ऑप्शन टैग को हम लोग देख ले, देख लेते हैं। ऑप्शन टैग क्या है, हम लोग लिखते हैं सिलेक्ट टैग, उसके बाद हम लोग सिलेक्ट टैग के अंदर कहते हैं जी सिलेक्ट, यानी कि यूजर को कहते हैं सिलेक्ट करें कोई भी ऑप्शन, ऑप्शन टैग, और इसमें हम लोग लिख देते हैं वैल्यू वन एंड इसको कॉपी तीन बार कर लेते हैं, और आप जो भी वैल्यू जो है ना यूज़र से करवाना चाह रहे हैं वो करवा सकते हैं यहाँ पे। इस तरह से ड्रॉप डाउन मेन्यू एक बन जाएगा आपके पेज में। Save, refresh, as you can see here ये ड्रॉप डाउन मेन्यू बन चुका है। इस तरह से आप, ये असल में फॉर्म का हिस्सा होता है, आप इस तरह से ड्रॉप डाउन मेन्यू क्रिएट कर सकते हैं। उसके बाद चलते हैं जी अपने नेक्स्ट टैग के अंदर, आउटपुट है प्रोग्रेस। प्रोग्रेस टैग भी आप दे सकते हैं to show any progress. For example मैं यहाँ पे लिखता हूँ प्रोग्रेस, अबे यार आ, हमें ये मैनुअली टाइप करना पड़ेगा, प्रोग्रेस क्लोज और कंट्रोल एस सेव। अपने आते हैं यहाँ पे रिफ्रेश करते हैं, as you can see here हमारे पास ये प्रोग्रेस बार आ चुका है। तो इस तरह से हम लोग इसका कुछ मिनिमम और मैक्स भी डिफाइन कर सकते हैं। हम लोग कहते हैं मिन और इसका एरिया वगैरह फॉल्स हम लोग कर देते हैं, कंट्रोल एस सेव, और इसके कुछ एट्रीब्यूट्स हैं। तो बट एट्रीब्यूट्स के लिए हम लोग एक और सेशन बना रहे हैं जिसमें हम लोग जस्ट एट्रीब्यूट डिस्कस करेंगे, वो भी आप सेशन देख सकते हैं। और हमारे एडवांस लेवल के HTML के कोर्सेज भी आप project base जिसमें हम लोग प्रोजेक्ट तैयार कर रहे हैं वो भी आप देख सकते हैं। कंट्रोल एस सेव, ओहो मैं वेब पेज को ही सेव कर रहा हूँ। नेक्स्ट हमारे पास देखते हैं कौन सा टेक्स्ट एरिया। अब अभी टेक्स्ट एरिया बहुत ही इंपॉर्टेंट है, देखते हैं कैसे। कोड में आते हैं, जूम इन करते हैं इस तरह से, या मैं, मैं एक टेक्स्ट एरिया डिफाइन कर देता हूँ, टेक्स्ट एरिया। ओके जी, control S save, refresh, as you can see यहाँ पे एक टेक्स्ट एरिया आ चुका है। इस तरह से आप यहाँ पे टेक्स्ट इंसर्ट करवा सकते हैं। ठीक है जी, नेक्स्ट देखते हैं हमारे पास क्या है। डाटा लिस्ट है हमारे पास, डायलॉग है, मेन्यूज डिफाइन करने के लिए है, समरी है, स्लॉट है, टेम्पलेट डिफाइन करने के लिए है, एपलेट, एपलेट ये डेप्रिकेट हो चुके हैं ये वाले टैग्स, और बेस फाउंड है डिफाइन करने के लिए, बिग है, ये कुछ डेप्रिकेटेड टैग हैं आई थिंक जिनको हमें समझने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि ये HTML से निकाल दिए गए हैं।
जब ये आएंगे तो नमाज पढ़ लेंगे।
तो आई थिंक यहाँ तक आपका क्लियर है। मज़ीद आप, अ, चीज़ें समझने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारी एक प्लेलिस्ट है HTML से रेलेवेंट, उसमें ए टू जेड टैग्स का वन बाय वन वीडियोस में डिफाइन किया गया है, वो भी आप एक्सेस कर सकते हैं on our channel. Thank you very much for watching this session. Stay tuned.